Hi everyone, welcome to my cooking channel. आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही ज़्यादा healthy और टेस्टी नाश्ता की रेसिपी, जिसे बनाना बहुत आसान है। काफ़ी जल्दी ये बनके तैयार होता है। अगर कोई आपके घर आ जाए मेहमान या फिर आपको झटपट से कुछ खाने का मन करे तो एक बार इस नाश्ते की रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, आपको भी बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे। बच्चे से लेकर बड़े तक की ये फेवरेट बन जाने वाली ही नाश्ता है। तो चलिए रेसिपी को हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम इसकी आटा बना लेंगे। तो आटा बनाने के लिए हम क्या करेंगे कि एक का कटोरी हमने ले लिया है गेहूं के आटे। गेहूं के आटे में हम एक चौथाई छोटी चम्मच हमने अजवाइन ले लिया है, जिसे मैंने क्रश करके डाल दिया है, और नमक स्वाद अनुसार। अजवाइन से आपका डाइजेशन में भी ये काफ़ी हेल्प करेगा, तो अजवाइन तो ज़रूर से डा, डालिएगा। और कुछ भी नहीं डालना है, इसे मिक्स करके थोड़ा सा थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसको गूँथ लेंगे आटे, जिस तरीके से हम रोटी बनाते हैं। तो देखिए ये हमने गूँथ लिया, इसे हम ढक के रख देते हैं तब तक कि इसकी स्टफिंग बना लेंगे। तो हमने ले लिया है दो उबले हुए आलू मैश करके, इसमें एक मीडियम साइज़ के बारीक कटा प्याज और दो हरी मिर्च बारीक कटा हुआ डाल लेंगे। और मसाले थोड़े सूखे ऐड करेंगे, एक चौथाई चम्मच हल्दी ये लाल मिर्च पाउडर और एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच धनिया पाउडर और एक चौथाई चम्मच Chat masala. Chat masala अगर आपके पास ना हो तो अमचूर पाउडर डाल सकते हैं और नमक स्वाद अनुसार डाल के हम इसको मिक्स कर लेंगे। तो ये सारी ज़्यादा हमने कोई भी चीज़ यूज़ नहीं किया है, घर के इंग्रेडिएंट्स से ये नाश्ता बना हुआ है, काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है। आप लोग भी इसे बनाइएगा, कोई दिक्कत नहीं आने वाली है इस नाश्ते में। और इस तरीके से देखिए आटा भी हमारा सॉफ्ट हो चुका है। इसे मसल के हम इसकी लोई तोड़ लेंगे। तो लोई हमने बड़े-बड़े साइज़ के तोड़ लिए हैं क्योंकि हमें रोटी बड़ा सा बनाना है। तो ये हम बेल लेते हैं। तो रोटी से थोड़ा सा ही मोटा हम इसको बेल लेंगे। तो काफ़ी जल्दी ये नाश्ता बनके तैयार होता है। तो ये हमने एक रोटी बना लिया है, दूसरे भी हम इस तरह, इसी तरीके से बना लेंगे। तो ये नाश्ता आप लोग भी ज़रूर से बनाइएगा, आपको भी बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाले हैं, यकीन मानिए आपको भी बहुत पसंद आएंगे। तो ये देखिए हमने रोटी दो बना लिया है इस तरीके से। और इसके ऊपर हम ये जो हमने आलू के स्टफिंग बना के रखा था ये हम डाल लेंगे। तो हम ज़्यादा नहीं इतना डालेंगे कि ना ज़्यादा कम ना ज़्यादा ज़्यादा करेंगे, और इसको इक्वल पार्ट इक्वल फैला लेंगे। तो ये हमने फैला लिया है।
और फिर दूसरे रोटी से इसे कवर कर देंगे। और फिर इसे डालने के बाद साइड से हम हाथ से इस तरीके से दबाते हुए इसे पैक कर देंगे, क्योंकि हम इसे तेल में फ्राई करने वाले हैं तो ये जो है निकले, खुले ना। तो ये पैक करने के बाद हम इस तरीके से पिज़्ज़ा कटर लिए हैं और इस तरीके से हम इसे कट कर लेंगे ट्रायंगल शेप में। अगर आपको इसे चा, इसे चाकू से भी काट सकते हैं। तो ये देखिए, अब हम इसकी घोल तैयार करेंगे। तो हमने थोड़ा सा आधा कप के करीब ले लिया है गेहूँ के आटे और इसमें हमने थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा नमक और एक चम्मच हमने Safed til ऐड किया है और इसकी घोल बना लेंगे इस तरीके का। और इसमें हम इस जो हमने नाश्ता बना के रखा है ना, उसे हम डिप करेंगे और इधर गरम तेल में अच्छे से गरम होना चाहिए, डालते जाएंगे। और ये देखिए, इस तरीके से हम डाल लेंगे, जितना तेल में आएगा उतना हम डाल लेंगे। और जैसे ही दूसरे तरफ से सिक जाए तो हम इसे पलट देंगे। तो इस तरीके से दोनों तरफ से अच्छे से गोल्डन होने तक इसे फ्राई कर लेंगे। तो देखिए ये कितना जल्दी बन के तैयार होता है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो अगर आप लोग को मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। जो लोग चैनल पे नए आए हैं वो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस करना ना भूलें। तो देखिए ये हमारी नाश्ता बनके तैयार हो गई है। इसी तरीके से हम दूसरे बैच को भी फ्राई कर लेंगे और ये हमारा नाश्ता झटपट से बनके तैयार हो चुका है और हम इसे सर्व कर लेंगे। तो काफ़ी जल्दी इजी आपने देखा ना, कुछ ही मिनटों में ये नाश्ता बनके तैयार हो जाता है। तो प्लीज़ वीडियो को सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा। और ये नाश्ता हमारा बनके रेडी हो चुका है। तो हम इस तरीके से हमें इसे ग्रीन चटनी या फिर सॉस के साथ इसे सर्व करेंगे। काफ़ी जल्दी टेस्टी लगेगा और बच्चे इसे बहुत ज़्यादा पसंद करेंगे। आपको भी पसंद बहुत ही आने वाला है। तो मिलते हैं नेक्स्ट recipe में, तब तक के लिए बाय।